दोस्तों, सलमान खान की फिल्म Tiger 3, शाहरुख खान की फिल्म Jawan और सनी देओल की film Gadar 2 box office पर काफी जबरदस्त कमाई करने में कामयाब हुई। वहीं आज हम बात करेंगे Tiger 3 फिल्म के आठ दिनों के Box Office Collection के बारे में और कंपेयर करेंगे क्या शाहरुख खान की फिल्म Jawan और सनी देओल की फिल्म Gadar 2 को Tiger 3 फिल्म पीछे छोड़ने में कामयाब हुई या नहीं, और क्या Tiger 3 बन चुकी है इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है, तीनों ही फिल्में बॉलीवुड की इंडिया की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक है और तीनों ही फिल्में Box Office पर काफी जबरदस्त कमाई कर रही। लेकिन आप सनी देओल, शाहरुख खान और सलमान खान में से कौन से सुपरस्टार के सबसे बड़े फैन हैं, अभी हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं सनी देओल की फिल्म Gadar 2 के बारे में। आपको बता दें, Gadar 2 फिल्म में आपको सनी देओल के साथ अमीषा पटेल और उत्कर्ष शर्मा लीड रोल में दिखाई दिए थे। वहीं फिल्म का बजट सिर्फ साठ करोड़ रुपए था और इतना कम बजट होने के बावजूद Gadar 2 film box office पर काफी जबरदस्त कमाई करने में कामयाब हुई, क्योंकि फिल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स का फोर स्टार रिव्यू मिला और तीन हजार पाँच सौ स्क्रीन पर रिलीज होने के बावजूद Gadar 2 फिल्म ने अपने पहले ही दिन ओपनिंग डे पर चालीस करोड़ दस लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की, जिस वजह से फिल्म को लेकर Box Office पर काफी अच्छा क्रेज देखने को मिला। वो फिल्म ने Box Office पर काफी अच्छा प्रदर्शन किया, क्योंकि फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन Box Office Collection में काफी बड़ी जंप देखने को मिली। वो फिल्म ने लगातार Box Office पर काफी ठीक ठाक कमाई की, क्योंकि अगर फिल्म के पहले हफ्ते और आठ दिनों के टोटल कलेक्शन की बात करें तो Gadar 2 फिल्म ने अपने पहले हफ्ते Box Office पर दो सौ पचास करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार करते हुए दो सौ चौरासी करोड़ तिरसठ लाख रुपए से ज्यादा की कमाई कर ली थी। वहीं फिल्म ने अपने आठवें दिन भी Box Office पर काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी और आठवें दिन Box Office पर काफी अच्छा प्रदर्शन किया, क्योंकि सनी देओल का Gadar 2 से काफी बड़ा कमबैक माना गया और Gadar 2 फिल्म ने अपने आठवें दिन Box Office पर काफी अच्छी पकड़ बनाते हुए बीस करोड़ पचास लाख रुपए कमाए, जिस वजह से Gadar 2 फिल्म का आठ दिनों का total Hindi box office collection तीन सौ पांच करोड़ तेरह लाख रुपए से ज्यादा हो गया। वो फिल्म हिंदी Box Office पर कई बड़े रिकॉर्ड तोड़ने में कामयाब हुई। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की दूसरी ओर शाहरुख खान की फिल्म Jawan के बारे में। आपको बता दें, Jawan फिल्म में आपको शाहरुख खान के साथ नयनतारा, दीपिका पादुकोण और विजय सेतुपति के साथ साथ और भी कई मल्टी स्टार कास्ट देखने को मिले थे। वहीं फिल्म को तीन सौ करोड़ रुपए के बिग बजट में बनाया गया, लेकिन फिल्म को Box Office पर उम्मीद के मुताबिक काफी ज्यादा स्क्रीन से मिली। वो फिल्म ने Box Office पर रिलीज होते ही काफी बड़ा रिकॉर्ड बनाया, क्योंकि फिल्म को वर्ल्ड वाइड Box Office पर दस हजार से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज किया गया और शाहरुख खान की तगड़ी फैन फॉलोइंग होने की वजह से फिल्म Box Office पर काफी बड़ा रिकॉर्ड बनाने में कामयाब हुई, क्योंकि शाहरुख खान की फिल्म Jawan अपने पहले दिन डे वन में इंडिया की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली ओपनिंग फिल्म बनने के साथ साथ हिंदी Box Office पर पैंसठ करोड़ पचास लाख रुपए कमाए। वहीं फिल्म का पहले दिन का world wide box office collection भी उम्मीद के मुताबिक काफी ज्यादा रहा। वो फिल्म ने अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड Box Office पर सौ करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करते हुए एक सौ उनतीस करोड़ साठ लाख रुपए कमाए, जिस वजह से फिल्म के दूसरे और तीसरे दिन के Box Office Collection में भी उम्मीद के मुताबिक काफी ज्यादा ग्रोथ देखी गई। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन से लेकर अपने पहले हफ्ते तक Box Office पर काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी, जिस वजह से फिल्म को Box Office पर काफी अच्छा क्रेज देखने को मिला। वो फिल्म ने अपने पहले ही दिन Box Office पर रिलीज होते ही काफी बड़े रिकॉर्ड भी बनाए, क्योंकि फिल्म ने अपने पहले हफ्ते हिंदी Box Office पर तीन सौ करोड़ से ज्यादा की कमाई करते हुए हिंदी में तीन सौ उन्नासी करोड़ नब्बे लाख रुपए से ज्यादा की कमाई कर ली थी। वो फिल्म अपने पहले हफ्ते ही Box Office पर काफी बड़ा रिकॉर्ड बनाने में भी कामयाब हुई, क्योंकि फिल्म ने अपने सात दिनों में हिंदी Box Office पर लगभग तीन सौ करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर ली थी। वो फिल्म Box Office पर अपने आठवें दिन भी काफी अच्छी कमाई करने में कामयाब हुई, जिस वजह से माना जा रहा था शाहरुख खान की फिल्म Jawan का Box Office Collection उम्मीद के मुताबिक काफी अच्छा रहेगा और हो सकता है Jawan film life time box office पर इंडिया की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में शामिल हो जाए। लेकिन लेकिन फिल्म के आठवें दिन Box Office Collection में उम्मीद के मुताबिक काफी ज्यादा ड्रॉप देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने आठवें दिन Box Office पर उम्मीद के मुताबिक काफी कम कमाई की, क्योंकि फिल्म का Jawan का आठवें दिन का Box Office Collection सिर्फ बीस करोड़ रुपए को टच करते हुए इक्कीस करोड़ साठ लाख रुपए के आसपास रहा। और Jawan फिल्म अपने आठ दिनों में हिंदी Box Office पर लगभग तीन सौ सैंतालीस करोड़ अंठानवे लाख रुपए के आसपास कमाई करने में कामयाब हुई। लेकिन फिल्म का world wide box office collection उम्मीद के मुताबिक काफी जबरदस्त रहा। और फिल्म ने वर्ल्ड वाइड Box Office पर छह सौ करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार करते हुए छह सौ बानवे करोड़ चालीस लाख रुपए से भी ज्यादा का Collection किया। और Jawan फिल्म शाहरुख खान के करियर की इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्मों में शामिल हो गई, क्योंकि शाहरुख खान की ओवरसीज में काफी तगड़ी फैन फॉलोइंग है और ओवरसीज Box Office पर शाहरुख खान की फिल्में हमेशा ही काफी अच्छी कमाई करती है। लेकिन अब इन दोनों फिल्मों से कंपेयर कर लेते हैं सलमान खान की फिल्म Tiger 3 को। जैसे कि आप सभी को पता है Tiger 3 फिल्म में आपको सलमान खान के साथ साथ कैटरीना कैफ और इमरान हाशमी लीड रोल में दिखाई दिए थे। वहीं फिल्म में आपको ऋतिक रोशन के साथ साथ शाहरुख खान यानी बॉलीवुड किंग खान का भी काफी अच्छा केमियो देखने को मिला था। और सलमान खान, ऋतिक रोशन और शाहरुख खान की फैन फॉलोइंग ने इस फिल्म को काफी तादाद में देखा, जिस वजह से फिल्म को लेकर Box Office पर काफी अच्छे रिव्यू सामने आए। वो फिल्म ने Box Office पर रिलीज होते ही काफी बड़ी ओपनिंग की, क्योंकि फिल्म को तीन सौ करोड़ रुपए के बिग बजट में बनाया गया और तीन सौ करोड़ रुपए के बिग बजट होने के बावजूद इस फिल्म को Box Office पर काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला और सलमान खान की काफी तगड़ी फैन फॉलोइंग होने की वजह से Tiger 3 film box office पर ऑडियंस को काफी ज्यादा पसंद आई। वो फिल्म ने अपने पहले ही दिन हिंदी Box Office से लेकर वर्ल्ड वाइड Box Office पर काफी बड़ा रिकॉर्ड बनाया, क्योंकि फिल्म ने अपने पहले ही दिन हिंदी Box Office पर रिलीज होते ही दिवाली के दिन लगभग तिरालीस करोड़ रुपए से ज्यादा की ओपनिंग की थी। वहीं फिल्म का पहले दिन का वर्ल्ड वाइड Collection उम्मीद के मुताबिक काफी ज्यादा रहा। तो फिल्म अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड Box Office पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई करते हुए चौरानवे करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई करने में कामयाब हुई। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन से लेकर अपने पहले हफ्ते तक वर्ल्ड वाइड Box Office पर काफी अच्छा प्रदर्शन किया, क्योंकि माना जा रहा था फिल्म दूसरे दिन से Box Office पर दम तोड़ देगी। लेकिन नेगेटिव रिव्यू मिलने के बावजूद सलमान खान की फिल्म Tiger 3 ने अपने दूसरे दिन से लेकर अपने पहले हफ्ते तक Box Office पर काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी और हिंदी Box Office पर दूसरे दिन चौंतीस परसेंट से ज्यादा की जंप पाते हुए अट्ठावन करोड़ रुपए कमा, जिस वजह से फिल्म का दूसरे दिन का world wide box office collection में उम्मीद के मुताबिक काफी अच्छा रहा। और सलमान खान के करियर की पहली वर्ल्ड वाइड Box Office पर एक दिन में सौ करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करने वाली फिल्म बनने के साथ साथ Tiger 3 ने अपने दूसरे दिन वर्ल्ड वाइड Box Office पर एक सौ सोलह करोड़ रुपए कमाए, जिस वजह से फिल्म के तीसरे दिन के Box Office Collection में भी उम्मीद के मुताबिक काफी अच्छी पकड़ देखने को मिली। और फिल्म ने अपने तीसरे दिन भी हिंदी Box Office से लेकर वर्ल्ड वाइड Box Office पर काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी, क्योंकि फिल्म ने अपने तीसरे दिन हिंदी Box Office पर नॉर्मल डे होने के बावजूद काफी अच्छा Collection किया और लगभग तिरालीस करोड़ पचास लाख रुपए कमाए, जिस वजह से फिल्म अपने तीसरे दिन वर्ल्ड वाइड Box Office पर भी काफी अच्छी पकड़ बनाते हुए इकसठ करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब हुई। वो फिल्म ने अपने चौथे दिन से लेकर अपने पहले हफ्ते तक Box Office पर उम्मीद के मुताबिक काफी अच्छा Collection किया। लेकिन अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल Box Office Collection की बात करें तो शाहरुख खान के साथ साथ सलमान खान की फिल्म Tiger 3 ने अपने पहले हफ्ते Box Office पर काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते Box Office पर हिंदी में काफी अच्छा Collection किया, क्योंकि लगभग 230 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब हुई। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते वर्ल्ड वाइड Box Office पर भी काफी अच्छा प्रदर्शन किया, जिस वजह से फिल्म का Box Office Collection काफी अच्छा सामने आया। वो फिल्म अपने हिंदी Box Office से लेकर वर्ल्ड वाइड Box Office पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई करते हुए कई बड़ी बॉलीवुड के साथ साथ साउथ की फिल्मों के Box Office Collection को पीछे छोड़ने में कामयाब हुई। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल Collection की बात करें तो फिल्म को अभी तक Box Office पर रिलीज हुए आज लगभग आठ दिन से ज्यादा हो चुके हैं। वो फिल्म Box Office पर लगातार काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी। वो फिल्म अपने आठवें दिन यानी आज भी हिंदी Box Office पर काफी बड़ा धमाका करते हुए काफी बड़ी जंप पा रही, क्योंकि मॉर्निंग के शो से ही फिल्म की ऑक्यूपेंसी में लगभग पचास से साठ परसेंट की जंप देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने आठवें दिन यानी आज हिंदी Box Office पर ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट के मुताबिक अड़तीस करोड़ रुपए से भी ज्यादा का आंकड़ा पार किया। और माना जा रहा है फिल्म आज वर्ल्ड वाइड Box Office पर भी काफी बड़ी जंप पाएगी और हो सकता है वर्ल्ड वाइड Box Office पर फिल्म आज रिकॉर्ड तोड़ कमाई करते हुए लगभग पिचासी करोड़ रुपए से भी ज्यादा का Collection करे, जिस वजह से सलमान खान की फिल्म Tiger 3 का आठ दिनों का total Hindi box office collection लगभग दो सौ अड़सठ करोड़ रुपए से भी ज्यादा हो जाएगा। और film world wide box office पर भी आज काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए काफी जबरदस्त कमाई करेगी और लगभग चार सौ अंठानवे करोड़ रुपए से भी ज्यादा का आंकड़ा पार कर देगी। तो दोस्तों आज के Collection के मामले में तो सलमान खान की फिल्म Tiger 3 मारेगी बाजी, लेकिन life time world wide box office collection के मामले में शाहरुख खान की फिल्म Jawan का Collection रहेगा ज्यादा, जिस वजह से शाहरुख खान बनेंगे इंडिया के Box Office के सबसे बड़े सुपरस्टार। लेकिन अगर आपने सनी देओल की फिल्म Gadar 2, शाहरुख खान की फिल्म Jawan और सलमान खान की फिल्म Tiger 3 देखी है तो आप इन तीनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म और कौन से सुपरस्टार को कहोगे इंडिया का Box Office का सबसे बड़ा सुपरस्टार, शाहरुख खान को, सलमान खान को या सनी देओल को? आपकी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल Collection Tag को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे।